ओरिसा के महिला क्रिकेटर राज स्री की मोत के बाद रोहित सर्मा का बड़ा बयान की होनी चाहिए सिबी आई जांच जीहां दोस्तों ओरिशा की लापता महिला क्रिकेटर राज स्री स्वेन की लाज शुकरवार को कटक चिले के एक घने जंगल में पेड से लटकी होई मिली है 26 साल की महिला किर्केटर राज स्री स्वेन 11 जनवरी से लापता थी राज स्री स्वेन के हेड कोच ने 12 जनवरी को गुर्सूद की की सिकायद भी दर्ज कराई थी कटक के पुलीस अयुक्त पिनाक मिस्टरा ने बताया पुलीस को लापता महिला किर्केटर राज्ट्री की लास अठागट इलाके के जंगल में एक पेड़ से लटकी हालत में मिली जंगल के पास से लावारिस हालत में खड़ी उनकी स्कूटी भी मिली है पिनाक मिसरा ने कहा हमें राजस्री का सव मिला है इस मामले में ऐ प्राकर्तिक मोथ का केस दर्च कराया गया है फिलाल पुलिस सभी एंगल से इसकी जांच कर रही हैं लेकिन दोस्तो टीम इंडिया के कप्तान रोहित सर्मा ने कहा है कि राजस्री की मोत एक बहुती भूरी कबर है और उनकी मोत की जांच सीवी आई को करने चाहिए ताकि बदा लगबाये कि राजस्री की मोत आखिर केसे हुई तो दोस्तों आपको इसके बारे में क्या कहना है अपनी राई कमेंट में करें साथ में चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें